साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में, और हम लेकर के आ गए आपके लिए एमपीपीएससी 2020 और 2021 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण यूनिट 8 का टॉपिक है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। देखिए, जिसने भी unit 9 की जितनी अच्छी से तैयारी कर ली वो उतना ही आगे हो जाएगा दूसरों से, क्योंकि unit 9 पहली बार जोड़ा गया है एमपीपीएससी में। और ये जो टॉपिक है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी, इसमें करंट के सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो करंट अफेयर के प्रश्नों को भी हमने यहाँ पर कवर किया है। और unit 9 की प्रैक्टिस के लिए हमने एक अलग से प्लेलिस्ट बना करके रख दी है। आप चैनल के अंदर जाएंगे तो आपको unit 9 के नाम से एक प्लेलिस्ट आपको देखने को मिल जाएगी, वहां पर आपको सारे Practice set देखने को मिल जाएंगे unit 9 के। ठीक है, तो अच्छे से तैयारी कर लीजिए, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको फायदा होने वाला है। और हर एक यूनिट के लिए Practice set हम डेली लेकर के आपके लिए आ जाते हैं रोज 12:30 बजे। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के Practice set की। इसमें हम आपको करंट के प्रश्नों को भी कराएंगे और जो मतलब महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से उसको भी हम कंप्लीट कराएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत नई नई यहाँ पर आपको जानकारी मिलने वाली है कि चंद्रमा पर ईंट किसने बना दी है, ये भी आपको बताया जाएगा। बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं, पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए, तो अभी हाल ही में खबरों में रहा मनी ऐप किस संगठन ने लॉन्च किया है? आपको पता भी होगा, हमने अपनी करंट अफेयर वाली वीडियो में कराया भी था, मनी ऐप के बारे में हमने आपको जानकारी भी दी थी जब इसको लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो देखिए आरबीआई, ऑप्शन बी है सेबी, ऑप्शन सी है एसबीआई, ऑप्शन नंबर डी है पीएनबी। तो बताइए किसने यहाँ पर मनी ऐप को लॉन्च किया है? मनी की फुल फॉर्म क्या होती है वो भी आपको बताएंगे, और किस लिए आवश्यक है अपनी परीक्षा की दृष्टि से वो भी आपको बताने वाले हैं। आइए देखते हैं इसका आंसर। सही आंसर ए यानी कि RBI reserve bank of India ने मनी ऐप को लॉन्च किया है। अब ये क्या है मनी ऐप, किस तरह से इस्तेमाल में होगा, उसके बारे में आइए आपको पूरी जानकारी देते हैं। देखिए, तो मनी ऐप जिसका फुल फॉर्म क्या है, तो mobile aided note identification application, ये फुल फॉर्म है। इसका फुल फॉर्म जरूर याद रखिए, आपसे मनी ऐप का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। एक बार फिर से देख लीजिए, mobile aided note identifier application, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। इसे भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है। यह नेत्रहीन लोगों को मुद्रा के मूल्य की पहचान करने में मदद करता है। किस तरह से, तो देखिए, मोबाइल का कैमरा करेंसी नोट को स्कैन करता है और ऑडियो आउटपुट की मदद से जानकारी प्रदान करता है। यानी जो भी नेत्रहीन लोग हैं उनको अगर नोट की जानकारी प्राप्त करनी है तो बस वो मनी ऐप डाउनलोड कर लेंगे। मनी ऐप के माध्यम से वो नोट को स्कैन करेंगे और स्कैन करते ही जो ऐप है वो आपको बता देगा कि ये कितने रुपए का नोट है। ठीक है, तो मुख्यतः यह नेत्रहीन लोगों के लिए यहाँ पर जारी किया गया है। आपको क्या याद रखना है, इसका फुल फॉर्म याद रखना है और किसने इसको जारी किया है ये आपको जरूर याद रखना है। आपकी परीक्षा में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न नंबर 2 की ओर। देखिए, हाल ही में किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने यह घोषणा की है कि वह फेक न्यूज़ को लेबल करेगा और अपने प्लेटफॉर्म पर साझा किए गए हानिकारक डाटा को हटा देगा? यानी कि जो भी फेक न्यूज़ होगी उसके ऊपर एक लेबल लगा देगा कि यह फेक न्यूज़ है, तो आप देखते ही पहचान जाएंगे कि यह फेक न्यूज़ है और आप उस पर ज़्यादा गौर नहीं करेंगे। ठीक है, तो ऐसा किस ऐप ने ऐसा किया है उसके बारे में पूछा जा रहा है। आइए देखते हैं ऑप्शन। पहला ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है व्हाट्सएप, ऑप्शन बी है ट्विटर, ऑप्शन सी है इंस्टाग्राम या फिर ऑप्शन नंबर डी है फेसबुक। तो चलिए आंसर देख लेते हैं इसका। सही आंसर बी, यानी कि ट्विटर ने यहाँ पर ये योजना जारी की है कि वो अपने मीडिया, जितनी मीडिया उस पर अपलोड होंगी, अगर उसमें से कोई फेक मीडिया है तो उसके ऊपर वो लेबल लगा देगा कि ये एक फेक मीडिया है, इसके ऊपर आप ध्यान मत दीजिए। ठीक है, देखिए तो यूएस आधारित सोशल नेटवर्किंग और माइक्रो ब्लॉगिंग सेवा ट्विटर ने हाल ही में घोषणा की है कि वह अपने प्लेटफॉर्म पर साझा किए गए नकली मीडिया लेबल को लेबल मतलब लेबलाइज कर देगा, मतलब कि एक तरह से अलग से ही दर्शा देगा कि ये जो है फेक मीडिया है। ठीक है, ट्विटर पर नकली फोटो या वीडियो पर लेबल लगाना शुरू कर देगा ताकि उससे यूजर को यह पहचान हो सके कि मीडिया के साथ में छेड़छाड़ की गई है। ठीक है, तो जो भी फेक न्यूज़ होंगी, फेक मीडिया होगी, कोशिश करेगा कि उसको हटा दे और अगर वहाँ पर मतलब कि ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगी तो उस पर एक लेबल लगा देगा कि ये जो है फेक फेक न्यूज़ है या फिर फेक मीडिया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए, आस्क दिशा किस भारतीय संगठन का एक ऑनलाइन चैट बॉट है? अभी हाल ही में इसको अपडेट किया गया है और इसका हिंदी वर्जन लॉन्च किया गया है, इसलिए आपके लिए महत्वपूर्ण है। वैसे इसको 2018 में बना दिया गया था और 2018 के जस्ट बाद ही जो यूपीपीसीएस का एग्जाम हुआ था उसमें आस्क दिशा के बारे में पूछ लिया गया था और यूपीएससी में भी एक बार आस्क दिशा के बारे में डीपली प्रश्न पूछा था, लेकिन पूछा जरूर था। और अब इसको अपडेट किया गया अभी हाल ही में दो हज़ार बीस की शुरुआत में लगभग या इक्कीस की शुरुआत में इसको जो है अपडेट किया गया 2021 में, हाँ जनवरी 2021 में इसको अपडेट किया गया है, हिंदी वर्जन लेकर के आया गया है, तो इसलिए आपके लिए यह महत्वपूर्ण हो जाएगा, आपसे पूछा जा सकता है। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं कि आस्क दिशा किसका चैटबॉट है। देखिए आईआरसीटीसी, एनपीसीआई, आरबीआई या फिर सेबी। तो बताइए किसका फुल, किसका यह है चैटबॉट है आस्क दिशा। तो चलिए आपको इसकी पूरी जानकारी देते हैं और इसका आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि आईआरसीटीसी का ये चैटबॉट है आस्क दिशा, और इसके बारे में पूरी जानकारी आइए आपको देते हैं। देखिए तो आईआरसीटीसी ने आर्टिफिशियल आधारित ऑनलाइन चैटबॉट आस्क दिशा की शुरुआत की, जो टिकट बुकिंग और पर्यटन में साइट के उपयोगकर्ताओं की सहायता करेगा। जैसे अपन ऑनलाइन जो है टिकट बुकिंग करते हैं रेलवे के लिए या फिर आ, मतलब हवाई यात्रा के लिए, तो आईआरसीटीसी के माध्यम से करते हैं। तो आस्क दिशा नाम से एक चैटबॉट जो है जारी किया है आईआरसीटीसी ने, जो उपयोगकर्ताओं की मदद करेगा। अभी हाल ही में आईआरसीटीसी ने इसके हिंदी वर्जन को भी लॉन्च किया है। हिंदी वर्जन अभी हाल ही में लॉन्च किया गया दो हज़ार इक्कीस में, इसलिए ये अपने लिए महत्वपूर्ण है। और हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली जो हमने क्लास आपको कराई थी उसमें भी हमने इस प्रश्न को कवर किया था, और साथ ही साथ में जब इसको लॉन्च किया गया था तो अपनी करंट अफेयर वाली वीडियो में भी हमने कवर किया था। इसीलिए हम आपसे कहते हैं करंट अफेयर वाली वीडियो देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। लगभग जितनी भी नई अपडेट होती रहती हैं, स्पेशली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, ई कॉमर्स, ई गवर्नेंस, इससे संबंधित जो भी नई अपडेट आती रहती हैं वो हम करंट अफेयर में जरूर कवर करते हैं, चाहे वो मध्य प्रदेश की करंट अफेयर हो, चाहे वो देश विदेश की करंट अफेयर हो। इसलिए करंट अफेयर की वीडियो जरूर देखा कीजिए। सुबह साढ़े सात बजे हम डेली लेकर के आते हैं, जिसमें हम देश विदेश की करंट अफेयर हो गई, एमपी करंट अफेयर हो गई, स्टैटिक जीके हो गया, स्पोर्ट करंट अफेयर हो गया, इन सारी चीज़ों को एक साथ में कवर करते हैं और आपके यूनिट एट में ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, तो इसलिए आपके लिए करंट अफेयर की वीडियो देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर चार, किस भारतीय संस्थान ने अनियंत्रित मानव रहित ड्रोन का मुकाबला करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित ड्रोन विकसित किया है? यानी कि ऐसे ड्रोन जो अब नियंत्रण में नहीं है या फिर जो है खुफिया सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए बनाए गए हैं, उनको नियंत्रण में करने के लिए किस संस्थान ने यहाँ पर अपना एक आर्टिफिशियल ड्रोन विकसित किया है? आइए देखते हैं। ऑप्शन ए है भारतीय विज्ञान संस्थान, ऑप्शन बी है वैज्ञानिक और अनुसंधान संस्थान, ऑप्शन नंबर सी है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास, या फिर ऑप्शन नंबर डी है डीआरडीओ। चलिए आंसर देख लेते हैं किसने ये ड्रोन विकसित किया है। सही आंसर सी यानी कि आईआईटी मद्रास के द्वारा एक ड्रोन विकसित किया गया है जो कि अपने यूज के ड्रोन नहीं है या फिर जो आपके खुफिया जानकारी के लिए ड्रोन आ रहे हैं उनको पकड़ने में मदद करेगा। देखिए तो आईआईटी मद्रास में अनियमित मानव रहित ड्रोन, जिसे दुष्ट ड्रोन भी कहा जाता है, जो मतलब किसी दुश्मन देश के द्वारा भेजे जाते हैं, का मुकाबला करने के लिए एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित ड्रोन विकसित किया है। यह कहां पर काम करेगा वो भी देख लीजिए। तो यह ड्रोन प्रमुख सुरक्षा संस्थानों, सशस्त्र बलों के लिए सुरक्षा में मदद करेगा। यानी कि जितने भी बाहर से ड्रोन आ रहे हैं, विदेशों के द्वारा ड्रोन भेजे जा रहे हैं। अब देखिए पक्षी के रूप में ड्रोन आ जाते हैं कभी-कभी, कभी-कभी मतलब कि बाज बना दिया उसमें ड्रोन लगा दिया, कैमरा लगा दिया। तो ऐसे जो भी ड्रोन आ रहे हैं इनको नष्ट करने के लिए, इनकी पहचान करने के लिए आईआईटी मद्रास ने अपना एक आर्टिफिशियल आधारित ड्रोन विकसित किया है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पाँच पे चलते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी आपकी इसी वीडियो में कवर होती चल रही है। दो प्रश्न आपको एआई के देखने को मिल गए, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर पांच की बात कर लेते हैं। किस प्रसिद्ध एप्लीकेशन ने नकारात्मक सामग्री को रिपोर्ट करने के लिए डिस्कवर नाम की एक अनूठी फीड पेश की है? अगर आपने जरा गौर किया होगा, अगर आप यूज करते हैं मोबाइल वगैरह, तो आपने देखा होगा गूगल के नीचे अब एक नया फीड बैक आ गया है डिस्कवर करके, ठीक है। तो वही आपसे पूछा जा रहा है किस प्रसिद्ध एप्लीकेशन ने नकारात्मक सामग्री को रिपोर्ट करने के लिए डिस्कवर नाम की एक अनूठी फीड फीड जो है पेश की है। गूगल, फेसबुक, ट्विटर या फिर इंस्टाग्राम। आंसर देख लेते हैं, हमने वैसे बता ही दिया। सही आंसर ए यानी कि गूगल ने यहाँ पर डिस्कवर नाम की एक नई फीड जो है प्रस्तुत की है। अगर आप देखिए गूगल सर्च करेंगे तो उसके नीचे आपको एक डिस्कवर नाम की फीड देखने को मिल जाएगी। देखिए तो तकनीकी प्रमुख गूगल ने डिस्कवर नाम की एक अद्वितीय फीड पेश की है। गूगल ने अपने नवीनतम अपडेट में यह सुविधा पेश की है कि जो उपयोगकर्ताओं को डिस्कवर फीड पर भ्रामक लेखों की रिपोर्ट करने में सक्षम बनाती है। उपयोगकर्ता अब हिंसक, भ्रामक, अपमानजनक और अन्य लेखों की रिपोर्ट कर सकते हैं। मतलब कि ऐसी चीज़ें जो आपको अच्छी नहीं लग रही हैं, अपमानजनक हैं या फिर भ्रामक हैं, लोगों को भ्रम पैदा करती हैं, तो ऐसी चीज़ों को आप डिस्कवर फीड में जा करके उसके खिलाफ रिपोर्ट कर सकते हैं। गूगल ने अभी हाल ही में यह जारी किया और बहुत अच्छा कदम है जिससे कि उन चीज़ों को हटा दिया जाएगा गूगल पर से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न नंबर छह देखिए, सारे के सारे प्रश्न आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। करंट अफेयर को भी हमने साथ ही साथ में कवर किया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर को साइबर अपराधों के लिए असुरक्षित चिन्हित किया है? ठीक है, देखिए जब से लॉकडाउन लगा है 2020-2021 दोनों सालों में लोग घर पर अपना काम कर रहे हैं, ठीक है, और ऐसे कई मतलब मीडिया प्लेटफॉर्म है जिसकी मदद से लोग अपना घर पर काम कर रहे हैं। तो ऐसा कौन सा ऐप है, ऐसा कौन सा कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर है जिसको अभी हाल ही में भारत सरकार के द्वारा मना कर दिया गया यूज करने पर, हाँ, मतलब लाल झंडी दिखा दिया गया है, कौन सा है? ऑप्शन है स्काइप, ऑप्शन बी है जूम, ऑप्शन सी है डुओ, ऑप्शन नंबर डी है मीट। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी यानी कि जूम ऐप को यहां पर लाल झंडी दिखाई दी गई है भारत सरकार के द्वारा। आइए देखते हैं क्यों। देखिए तो केंद्रीय गृह मंत्रालय ने लोकप्रिय वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सॉफ्टवेयर जूम को, यहाँ पर जूम नहीं है, जून को जूम कर लीजिएगा, ठीक है, जूम को साइबर अपराधों के प्रति संवेदनशील के रूप में लाल झंडी दिखा दी है। साथ ही सरकार ने मंत्रियों और केंद्र सरकार के अधिकारियों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में जूम ऐप को इस्तेमाल न करने की जो है सलाह दी है। आपने देखा भी होगा कई वीडियो ऐसे वायरल हुए हैं कि लोग जूम ऐप पर मीटिंग कर रहे हैं और बीच में किसी किसी ने जो है जूम ऐप को यहाँ पर हैक कर लिया। तो ऐसा बहुत बार हुआ है, ठीक है। और अगर ऐसे मतलब भारत के जो मंत्री परिषद अगर ये लोग जूम ऐप पर ऐसे बात कर रहे हैं तो बहुत सी ऐसी गोपनीय जानकारी होती है जिनको ये लोग आपस में बात करते हैं और जूम ऐप जो है उसे आसानी से हैक किया जा सकता है। इस वजह से भारत सरकार ने यहाँ पर सभी मंत्रियों को और अधिकारियों को यह सलाह दी है कि आपको जूम ऐप पर कोई भी मीटिंग नहीं करनी है, ठीक है। तो याद रखिएगा जूम ऐप को यहाँ पर लाल झंडी दिखा दी गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। 2022 में शुरू होने जा रहे गगनयान मिशन के लिए रूस में प्रशिक्षण के लिए किस संगठन के चार कर्मियों का चयन किया गया है? यानी चार लोगों को यहाँ पर चयनित किया गया है, वो लोग चंद्रमा पर जाएंगे, मतलब चंद्रमा पर नहीं, सॉरी, मतलब गगनयान मिशन में जाएंगे, तो वो कौन से संगठन के लोग हैं वही आपसे पूछा जा रहा है। क्या वो इसरो के लोग हैं, ऑप्शन बी है इंडियन एयरफोर्स के लोग हैं, ऑप्शन सी है भारतीय नौसेना के लोग हैं, या फिर इंडियन आर्मी के लोग हैं। तो वो चार लोग कौन से संगठन से आते हैं यही आपसे पूछा जा रहा है। चलिए आंसर देख लेते हैं। तो सही आंसर है इसका बी, यानी कि भारतीय एयरफोर्स जो है, इंडियन एयरफोर्स जो है, उसके चार लोगों को चयनित किया गया है गगनयान मिशन 2022 के लिए। देखिए हाल ही में भारतीय वायुसेना के चार लोगों को गगनयान के लिए चयनित किया गया है, जो अंतरिक्ष में भारत का पहला मानव युक्त मिशन है। वे रूस में अंतरिक्ष यात्रियों का प्रशिक्षण लेंगे, ठीक है। तो उनको यहाँ पर चयनित कर लिया गया है, उनको रूस भेज दिया गया है, वहाँ पर वे अंतरिक्ष यात्रियों का जो है प्रशिक्षण लेंगे। ऐसे ही नहीं उठा करके भेज देते कि आप चले जाइए अंतरिक्ष में, पहले वहाँ पर प्रशिक्षण दिया जाता है कि अंतरिक्ष में कैसा माहौल होगा, क्या वातावरण होगा, उनको प्रशिक्षित किया जा रहा है, ठीक है। भारत 2022 तक कम से कम सात दिनों के लिए अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने का काम परियोजना बना रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा 2022 में यहाँ पर गगनयान मिशन लॉन्च किया जाएगा। चार लोग यहाँ पर चयनित किए गए हैं, इंडियन एयरफोर्स के लोग हैं और रूस में उनको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया। ये चार पांच बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक हाल ही में किस शहर में खोला गया है? लखनऊ, मुंबई, भोपाल या फिर कटक? चलिए आंसर देख लेते हैं। और ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये लगभग मेरा मानना है कि 100% जो है आपके एमपीपीएससी के एग्जाम में ये आने वाला है, क्योंकि मध्य प्रदेश से संबंधित है और आपका सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी से भी संबंधित है, तो आपके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि भोपाल में ई कचरा क्लिनिक खोला गया है। देखिए अब इसमें क्या किया जाएगा, तो भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक जिसे केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी कि CPCB और भोपाल नगर निगम के द्वारा संयुक्त रूप से स्थापित किया गया है। इसके तहत ई कचरा शहर, ई कचरा को शहर के घर घर से एकत्रित किया जाएगा और क्लिनिक में जमा किया जाएगा। अब सर ये ई कचरा क्या होता है, हमको तो यही समझ में नहीं आ रहा था। देखिए ई कचरा का मतलब है आपने मोबाइल लिया, मोबाइल आपने पूरा यूज कर लिया काफ़ी समय तक, अब वो मोबाइल खराब हो गया, अब आप उसको फेंक देते हो, ठीक है, तो ये आपका एक ई कचरा बन जाता है। मोबाइल का चार्जर खराब हो जाता है, उसको आप फेंक देते हो, तो ये भी आपका एक ई कचरा बन जाता है, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों को घर घर से इकट्ठा किया जाएगा और इस क्लिनिक में जमा किया जाएगा ताकि उसका दोबारा उपयोग उसको बनाया जा सके, ठीक है। तो ई कचरा भी समझ गए और ई कचरा क्लिनिक कहाँ पर खुला है ये भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए प्रश्न नंबर 9 की ओर चलते हैं। देखिए तो किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने भारत में इट्स बिटवीन यू नामक एक अभियान शुरू किया है? ये भी हमने आपको करंट अफेयर वाली अपनी वीडियो में कराया था और ये भी आपके लिए अति महत्वपूर्ण है प्रश्न, ये भी आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है। व्हाट्सएप, ट्विटर, टिकटॉक या फिर टेलीग्राम, तो कौन सा ऐसा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जिसने इट्स बिटवीन यू नामक एक अभियान चालू किया है? चलिए आंसर देख लेते हैं। जो यहाँ पर हमारी करंट अफेयर की डेली वीडियो देख रहे होंगे उन्होंने अभी तक आंसर टिक भी कर दिया होगा। इसमें 2 से 3 प्रश्न ऐसे हैं जो हमने करंट अफेयर वाली वीडियो में आपको कराए हैं। देखिए तो सही आंसर होगा इसका ए, यानी कि व्हाट्सएप ने ऐसी, व्हाट्सएप एक ऐसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जिसने यहाँ पर इट्स बिटवीन यू लॉन्च किया है। तो सोशल मीडिया दिग्गज व्हाट्सएप ने भारत में इट्स बिटवीन यू नाम से अपना पहला ब्रांड अभियान शुरू किया है। व्हाट्सएप में भारतीय निदेशक गौरी शिंदे के साथ विज्ञापन agency B B D O India के साथ में 2 विज्ञापन बनाने के लिए सहयोग किया, यानी कि 2 ये एडवर्टीजमेंट भी बनाएंगे और इट्स बिटवीन यू को लॉन्च किया, यानी कि भारतीय लोग आपस में जो अपने क्लोज फ्रेंड्स होते हैं उन लोगों से किस तरह से बात करते हैं, तो इसी के ऊपर ये 2 ऐड बनाने वाले हैं, ठीक है, और इसी को इन्होंने इट्स बिटवीन यू यहाँ पर नाम दिया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 10 की ओर चलते हैं। देखिए तो किन दो संगठनों ने मिलकर के चंद्रमा पर ईंट बनाने की प्रक्रिया विकसित की है? ऑप्शन ए है डीआरडीओ और इसरो, ऑप्शन बी है नासा और डीआरडीओ, ऑप्शन सी है आईआईएससी और इसरो, ऑप्शन नंबर डी है नासा और इसरो। तो किन दो लोगों ने मिलकर के चंद्रमा पर ईंट बनाने की प्रक्रिया विकसित की है? आइए देखते हैं। तो सही आंसर इसका सी, यानी कि भारतीय विज्ञान संस्थान आईआईसी और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की शोध टीम ने चंद्र सतह पर ईंट जैसी संरचना बनाने की प्रक्रिया विकसित की है। अब इससे क्या होगा? तो शोधकर्ताओं का सुझाव है कि इन ईंटों का उपयोग चंद्र सतह पर संरचनाओं को इकट्ठा करने के लिए किया जाएगा, यानी चंद्र चंद्र सतह पर किस तरह की संरचनाएं हैं, क्या-क्या वहां पर मटेरियल है, उन सारी चीज़ों को एकत्रित करने के लिए इस तरह की सतह जो संरचना बनाई गई है इसका यूज किया जाएगा। तो आपको बस इतना याद रखना है कि आईआईसी और इसरो ने दोनों लोगों ने मिलकर के चंद्र चंद्र सतह पर जो है ईंट बनाने की प्रक्रिया विकसित कर ली है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो देखिए, जिस करंट अफेयर की जो हम बात कर रहे थे, तो डेली सुबह साढ़े सात बजे हम आपके लिए करंट अफेयर लेकर के आते हैं। आज भी हमने अपलोड की है, जाकर के जरूर देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न वहाँ पर कराए जाते हैं डेली। पहली बात तो डेली दस करंट अफेयर आपको कराते हैं जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटना संग्रह होती है। उसके बाद मध्य प्रदेश करंट अफेयर के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जाते हैं विद डिटेल में, फोटो के साथ में, एनिमेशन के साथ में, ठीक है। वो वीडियो इससे अलग होती है, ठीक है, उसमें आपको फोटो भी दिखाई देगा, एनिमेशंस भी होंगे, पूरी डिटेल में slide by slide by slide पूरी जानकारी होगी, ठीक है। स्टैटिक जीके के पांच प्रश्न उसी, उसी में शामिल रहते हैं और अगले प्रश्न जो मतलब प्रीवियस डे हमने आपको जीके कराई रहती है उसको अगले दिन जो है रिवीजन भी हम साथ ही साथ में करा देते हैं। तो लगभग आपको वहाँ पर 20 प्रश्न देखने को मिल जाते हैं। इसलिए मैं आपसे बार बार कहता हूँ कि करंट अफेयर वाली वीडियो देखना आपके लिए अनिवार्य है, बहुत ज़्यादा जरूरी है। आपके सभी यूनिट को वहाँ पर कवर कर लिया जाता है करंट अफेयर वाली वीडियो में। एमपी भी कवर हो जाती है आपकी, यूनिट एट भी कवर हो जाती है, ई कॉमर्स, ई गवर्नेंस और आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये सारी चीज़ें करंट अफेयर वाली वीडियो में कवर हो जाती हैं। तो जरूर देखिएगा, आज भी जाकर के देखिएगा, ठीक है। बाकी ये वीडियो ऐसी आती रहेगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को पसंद, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, आपके लिए अति महत्वपूर्ण है आगे आने वाली सारी वीडियो। जल्द ही मिलते हैं कल सुबह साढ़े सात बजे वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।